आज मैं लाई हूँ मशरूम की बहुत ही इजी और बहुत ही यम्मी डिलीशियस वाली सब्ज़ी की रेसिपी। बनाने में बहुत ही आसान, खाने में बहुत ही टेस्टी की लगेगा कि आपने बाहर रेस्टोरेंट से मंगाई है। तो चलिए फिर मैं बताती हूँ किस तरीके से ये बहुत ही डिलीशियस वाली सब्ज़ी मशरूम की हमने बनाई है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने इसके लिए 250 ग्राम जो है मशरूम ले लिए हैं, देखिए इस तरीके के। अब इनको सबसे पहले जो है हम कट करेंगे। तो कट करने के लिए क्या करेंगे, अगर आपके मशरूम का साइज़ छोटा है तो आप इनको डायरेक्ट ही डाल सकते हैं, पर ये मीडियम साइज़ के मशरूम थे तो इसलिए मैंने इनको दो पार्ट में कर दिया। देखिए इस तरीके से बीच में से कट लगा दिया है और ये दो टुकड़ों में इन मशरूम को हमने सारे को कर लिया है। देखिए इस तरीके से अगर आपके छोटे मशरूम हैं तो आप उनको डायरेक्ट ही इस तरीके से डालें, क्योंकि पकने के बाद जो है मशरूम जो होता है सुकड़ जाता है, तो इसलिए उसको ज़्यादा छोटे छोटे ना करें। अब मशरूम को धो लिया है हमने अच्छे से। अब इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले। तो सबसे पहले हम इसमें डाल देते हैं दही। तो कम खट्टा और गाढ़ा दही यूज़ करना है तो दो बड़े चम्मच डाला है मैंने। उसके बाद में डालेंगे आधा चम्मच भुना हुआ ज़ीरा पाउडर, एक चम्मच हम डालेंगे इसमें धनिया पाउडर, एक चौथाई चम्मच हम डाल देंगे इसमें हल्दी पाउडर, एक चम्मच डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च,
आधा चम्मच डालेंगे हम इसमें मीट मसाला, एक चम्मच डालेंगे नमक और एक चम्मच हम डालेंगे इसमें कसूरी मेथी, दो छोटे चम्मच हम डालेंगे इसमें लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट, ये डाल देंगे। अब सभी चीज़ों को जो है अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए ये मसाले हमें इसमें यूज़ करने हैं और सभी चीज़ों को जो है अच्छे से मिला लेना है इस तरीके से। तो ये देखिए मशरूम में जो है सारे मसाले हमारे अच्छे से मिल चुके हैं। अब गैस पे हमने पैन रखा है, इसमें डाला है एक बड़े चम्मच सरसों का तेल। सरसों के तेल में ही आप ये सब्ज़ी बनाएं, अगर आप नहीं बन खाते हैं सरसों का तेल तो आप फिर इसे वेजिटेबल ऑयल में भी बना सकते हैं। तेल जब गर्म हो जाएगा तो कुछ खड़े मसाले डालेंगे। तो डालेंगे दालचीनी का टुकड़ा, पाँच से छः लौंग डालेंगे, आठ से दस डालेंगे हम काली मिर्च, साबुत काली मिर्च, दो छोटी इलायची डालेंगे और एक छोटे चम्मच हम डालेंगे इसमें साबुत ज़ीरा।
और सभी खड़े मसालों को जो है चटकने देंगे। जब सारे खड़े मसाले हमारे चटक जाएंगे उसके बाद में हम इसमें प्याज डालेंगे। तो दो बड़े साइज़ के प्याज लिए हैं मैंने और लंबा लंबा देख सकते हैं आप, पतला एकदम इनको कट कर लिया है। अब हाई फ्लेम पे गैस को कर देंगे और प्याज को जब तक भूनेंगे जब तक कि प्याज जो है हमारी एकदम अच्छी गोल्डन कलर की नहीं हो जाती तब तक जो है प्याज को हमें भूनना है। तो चार से पाँच मिनट में जो है ये प्याज हमारी अच्छे से भुन जाएगी। चलाते हुए देखिए इसको मैंने भुना है और आप देख सकते हैं कि प्याज जो है हमारी अच्छी एकदम गोल्डन कलर की कर ली है। हल्का गोल्डन नहीं करना है, एकदम डार्क गोल्डन करना है। जब प्याज हमारी गोल्डन हो जाएगी तो उसके बाद में जो हमने मशरूम तैयार करके रखा था मसाला लगा के, उसको हम इसमें डाल देंगे सभी को। ये देखिए अच्छे से सारा का सारा मसाला भी हम इसमें डालेंगे और उसके बाद में जो है इनको प्याज के साथ में मिक्स कर लेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद में हमें कुछ नहीं करना है, बस मिक्स करना है प्याज के साथ में, मसालों के साथ में, और इसको हमें ढक देना है। और लो मीडियम फ्लेम गैस पे हमें इसे चार से पाँच मिनट के लिए कुक करना है। पाँच मिनट के बाद ही हम ढक्कन हटाएंगे और गैस को हमें लो मीडियम फ्लेम पे करना है। तो पाँच मिनट हो चुके हैं, मैं ढक्कन हटा लेती हूँ। तो आप देख सकते हैं मसाले का जो ऑयल है वो ऊपर तैर रहा है, तो मसाला जो है वो हमारा अच्छे से भुन चुका है। मिला लेंगे एक बार।
और उसके बाद में पर जो मशरूम है वो अभी हमारा कच्चा है तो अभी हम इसको और पकाएंगे और पानी का हम यूज़ इसमें नहीं कर रहे हैं। तो मैंने दोबारा से इसको ढक दिया है और आठ से दस मिनट के लिए दोबारा से मैं इसे कवर करके लो मीडियम फ्लेम पे पकाऊंगी। तो दस मिनट के बाद ढक्कन हटाया है मैंने। अब देख लेते हैं मशरूम जो है हमारा अच्छे से पका है नहीं पका। तो देख सकते हैं आप मशरूम जो है हमारा देखने में ही पता चल रहा है कि अच्छे से पक चुका है। तो उस अब हम इसमें डाल देते हैं आधा छोटे चम्मच चीनी डालेंगे इसमें, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है मशरूम में। आधा छोटे चम्मच डालेंगे गरम मसाला और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम, जो घर की मलाई, दूध की मलाई होती है ना, वही हमने इसमें यूज़ करी है, ये हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ग्रेवी, अगर आप ग्रेवी वाला बनाना चाहते हैं तो आप इसमें पानी ऐड कर सकते हैं, पर मैंने इसमें पानी बिल्कुल भी यूज़ नहीं करा है।
दही से ही जो है हमारी ग्रेवी ये तैयार हुई है, क्योंकि मैंने मसाले वाला बनाया। अगर आप पानी डालना चाहते हैं, इस पर ग्रेवी बनाना चाहते हैं तो थोड़ा सा पानी डाल के कुक कर सकते हैं। तो सभी चीज़ें मिक्स करने के बाद में अच्छे से ये हमारा mashroomkisabji तैयार हो गई है। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डाला है, गैस को बंद कर देंगे और इसे प्लेट में सर्व करेंगे। तो बहुत ही टेस्टी वाली सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हुई है। देख सकते हैं देखने में कितनी टेस्टी लग रही है, बनाने में बहुत ही आसान देखा आपने। तो इसे आप रोटी के साथ, पूरी के साथ, नान के साथ, पराठे के साथ, किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। सभी के साथ बहुत टेस्टी लगने वाली है। तो मस्ट ट्राई रेसिपी है, ज़रूर ट्राई करिएगा। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर करिएगा।